हेलो गाइस, मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel bankers advise. Guys, इस तरह के सारे नॉलेजेबल वीडियोस मैं आपके लिए हमेशा लेके आता रहता हूं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में यहाँ से नोटिफिकेशन बेल आइकन भी प्रेस कर ले, ताकि जो है नई वीडियो की रेगुलर अपडेट्स वो मिल सके आपको सबसे पहले। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। आप इसे अंत तक जरूर देखना, क्योंकि आज का ये ये वीडियो है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आप लोगों के लिए। गाइज आज से मैंने एक नया सेशन चालू किया है नॉलेज बाइट का। इसमें मैं बैंक्स और फाइनेंस रिलेटेड जितने भी टर्म्स होते हैं, जो बेसिक चीज़ होती है, वो आपको बताऊंगा, क्योंकि ये काफ़ी ज़रूरत है कि ये सब आपको पता होना चाहिए आज के टाइम पे। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। आज का जो वीडियो गाइज मैंने चेक के ऊपर बनाया है। वैसे तो बैंक्स में काफ़ी प्रकार के चेक्स होते हैं, आपने देखा होगा, लेकिन मैं जो आज दो मेन चेक्स होते हैं जो आपका डेली रूटीन में यूज़ होता है, वो है Selfcheque और Cross Payee Transfer Cheques. उसके बारे में मैं आज डिस्कस करने वाला हूं और दोनों के बारे में डिटेल से आपको बताने वाला हूं आज के वीडियो में। तो गाइस चलिए मैं सबसे पहले बात करता हूं Selfcheque का। Selfcheque क्या होता है? तो गाइस आप जब भी बैंक जाते हो कैश विड्रॉल करने के लिए, तो बैंक में जो कैशियर होता है या बैंक के अलग कर्मचारी होते हैं, वो आपसे डिमांड करते हैं कि आप अपना जो है चेक फिल कर लो, क्योंकि आपको भी पता होगा कि अब जो है विड्रॉल स्लिप के द्वारा वो कैश विड्रॉ करने की है परमिशन नहीं देते हैं, क्योंकि उसमें दो से तीन अनेक्सर लगते हैं, साथ में आपकी आईडी प्रूफ लगती है, जो काफ़ी लेंदी प्रोसेस होता है। तो जो है सबसे ईजी प्रोसेस है कि आप अपना जो है सेल्फ के नाम का चेक बना लो। तो गाइस चलिए मैं बताता हूँ कि ये देखो आप एग्जाम्पल है एक Selfcheque का यहाँ पे। और Selfcheque जब भी आप फिल करते हो तो ऊपर में आपको यहाँ पे पे के नाम पे सेल्फ लिखना है, यहाँ ऊपर में डेट का डेट का ऑप्शन दिया है, यहाँ आपको अपना डेट फिल कर लेना है, साथ में यहाँ पे अपना अमाउंट आप यहाँ फिल कर लो और नीचे आपको यहाँ पे जो है साइन करना है, बस दैट इट्स इतना ही होता है Selfcheque में। और इसका यूज जो है सिर्फ कैश विड्रॉल के ही के रूप में होगा, इसको आप ट्रांसफर के लिए या अदर चीज़ के लिए नहीं दे सकते। गाइज इसके, इसके बाद क्या करना है, आपको चेक के पीछे दो साइन करना है, क्योंकि एक साइन तो मैंडेटरी होता है और दूसरा साइन जब कैशियर आपको कैश देता है और उसकी डिनोमिनेशन अगर चेक के पीछे वो लिखता है तो उसकी रिसीविंग के लिए वो आपसे साइन करवाता है, तो आप जो है दो साइन पीछे चेक के पीछे कर दो। गाइज इसके बाद आता है अपना ट्रांसफर और cross pay. Guys account payee cross cheque और ट्रांसफर चेक दोनों सेम ही होता है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं होता है। गाइज जब भी आप बैंक जाते हो, मैं बता देता हूँ कि Cross Payee Cheque का यूज़ कहाँ पे होता है। और अब मानो एग्जांपल आपका account State Bank of India में है और आपको किसी पर्सन को जो है कोई फंड ट्रांसफ़र करने हैं और उसका भी अकाउंट जो है same State Bank of India में ही होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो आप जो है उनके नाम का एक चेक बनाते हो। जैसे आप देख रहे हो कि यहाँ पे एक चेक बना हुआ है, इसमें रिट्स पी करके उन्होंने जो है ट्रांसफ़र किया है। अमाउंट यहाँ पे आपको एंटर करना है, डेट आपको ऊपर डालना है और जो वर्ड में यहाँ पे आपको जो भी आपका अमाउंट है वो एंटर वहाँ लिखना है, नीचे जो है आपको एज इट इज साइन करना है। तो गाइस इसमें सबसे मेन फंडा क्या होता है, कि जब भी आप ट्रांसफ़र करने के लिए चेक देते हो, आपको जो है यहाँ पे ऊपर की साइड अकाउंट पे ही दो पैरेलल लाइन ड्रॉ करके आपको अकाउंट पे ही लिखना होता है। या अगर आप सिर्फ दो पैरेलल लाइन कहीं पे भी कर देते हो, बीच में भी अगर आप यहाँ पे कर देते हो, तो इसका जो वैलिडेशन होता है सिर्फ और सिर्फ आपका जो है ट्रांसफ़र के पर्पस के लिए ही होता है। ये आपका जो है ओवर द काउंटर ये चेक कभी कैश नहीं होगा, मतलब इसका यूज़ सिर्फ आप अकाउंट में जो है ट्रांसफ़र करने के लिए ही किया जाता है। सेम आपको इसके पीछे भी एक साइन करना होता है और इसके बाद जो है आप इसको अपने ट्रांसफ़र करने के लिए दे सकते हो और with in five to ten minute जो है वो आप जिसके नाम पे देते हो चेक उसके अकाउंट में ये क्रेडिट हो जाता है। तो गाइस ये रहा आज का जो हमारा वीडियो है, काफ़ी शॉर्ट टॉपिक में मैंने ये वीडियो बनाया है लेकिन काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में मुझे सपोर्ट करें। और जो है इसके बाद मैं जो दूसरा वीडियो बनाता हूँ इसके रिगार्डिंग। तो गाइस तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।